आखिर एक साल के बाद चमबा जिला में डलहौजी के परियतन स्थल के तलेरू बोटिन प्वाइंट परियटकों के लिए खोल ही दिया गया। अखिर खोल ही दिया गया। उन्होंने कहा यह बहुत ही सुंदर और आकरशक स्थल है और यहां पर नई किष्टियां गूमने के लिए मिल रही है। उन्होंने अपने मित्रों बंदू जनों से भी आग्रह किया कि अगर वह हिमाचल गूमने के लिए आये तो एक बार तलेरू बोटिन प्वाइंट गूमने के लिए जरूर आएं यहां पर बहुत ही सुंदर और खूबसुरत जगह हुने। बोटिन प्वाइंट के प्रबंधन को देख रहे विजय कुमार ने बताया कि काफी दिनों के बाद सैलानियों के यह पॉइंट खूल दिया गया है। उन्होंने कहा कि सैलानियों के लिए यहां पर नई और आकरशक किष्टियां लाई गई हैं ताकि जो भी यहां सैलानी गूमने के लिए आए वह वोटिन का पुरा आनंद उठा सके। तलहौजी जिला चमबा से सलीन खान की रिपोर्ट तलेरू बोटिंग पॉइंट पे एक नई बोट है केटा मेरीन। इस बोट की सबसे खास बात यह है कि यह बहुत ही स्पेशियस है। इसमें एक साथ काफी यात्री सफर कर सकते हैं और इस बोट में म्यूजिक सिस्टेम हैं और काफी इंजॉइमेंट आप कर सकते हैं और इस बोट से काफी अच्छे अच्छे व्यूज आप ले सकते हैं। कभी भी डलोजी आए तो आप इस बोटिंग पॉइंट पे जरूर आए और यहां पे आप खूब एंजॉय करेंगे तो आज हमने यहां तलेरू जो बोटिंग पॉइंट है यहां का प्रोग्राम बनाया था और बहुत ही बड़ी एक्सपीरियंस हमारा रहा है हमने हर राइड ली है और बहुत ही इंजॉय किया है मैं चाहूंगी कि यहां पे आएं ज्यादा से ज्यादा लोग यहां पे आएं इंजॉय करें सपोर्ट करें हमारे जो कंट्री में भी इतने सुन्दर पॉइंट है कि हम यही देख लें तो आई थिंक वो भी एक अचीवमेंट होगी और बहुत ही सुन्दर यह वरा जो तलेरू का जो बोटिंग पॉइंट है इसमें आओ आओ आप इंजॉयमेंट करो इस बोट में स्पेस है मुजिक सिस्टम है आप आगे मूवी बनाओ शनैप लो बहुत अच्छी है एक बार आओ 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 आप देखो इंजॉयमेंट कर बहुत अच्छे बीव है यहां एक बार आओ आओ आप और आज हम आप यहां पर आए हैं बोटिंग पॉइंट तलेरू में यह एक बहुत अच्छा डेस्टिनेशन स्पोर्ट है सब टूरिस्ट के लिए and I request I urge all the viewers to come here at least once and enjoy this beauty natural beauty मैं यही कहना चाओंगा travel safe safe रहे safety के साथ tourism support कीजिए हमाचल प्रदेश में and must visit boating point तलेरू